Kharge ji, KC Venugopal ji, RevanthReddy ji और स्टेज पे Congress पार्टी के वरिष्ठ नेता, सीनियर नेता, हमारे प्यारे कार्यकर्ता, भाइयों और बहनों, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सबका यहां बहुत बहुत स्वागत, नमस्कार। कुछ महीने पहले हमने ये Bharat Jodo Yatra कन्याकुमारी से शुरू की और आज सुबह हम Hyderabad पहुंचे। यात्रा नफरत और हिंसा के खिलाफ है। बीजेपी और आरएसएस देश में सिर्फ नफरत और हिंसा फैलाने का काम कर रहे हैं। एक भाई को दूसरे भाई से लड़ाने का काम कर रहे हैं। और भाइयों और बहनों, इससे देश मजबूत नहीं होता है, इससे देश कमजोर होता है। देश की शक्ति देश को आगे बजा, आगे ले जाने के बजाय लड़ाई झगड़े में, नफरत में जाया हो जाती है। हमारी यात्रा कन्याकुमारी से शुरू हुई और कश्मीर तक जाएगी। इसको कोई शक्ति, आंधी, तूफान, बारिश, धूप, कुछ कोई शक्ति नहीं रोक सकती है। यह सिर्फ एक यात्रा नहीं है, यह हिंदुस्तान की सच्ची आवाज है। आप देखिए, यात्रा में आपको नफरत नहीं दिखाई देगी, मारपीट झगड़ा नहीं हो रहा है, एक भाई दूसरे को गाली नहीं दे रहा है, किसी की पिटाई नहीं हो रही, प्यार से नदी जैसे लाखों लोग एक साथ चल रहे हैं। सब धर्म के लोग हैं, हर जात के लोग हैं, बुजुर्ग लोग हैं, युवा हैं, माताएं हैं, बहनें हैं, सब एक साथ चल रहे हैं। धक्का लगता है, कोई गिर जाता है, एकदम एक सेकंड में पूरी की पूरी भीड़ मदद करती है। कोई ये नहीं पूछता तुम्हारा धर्म क्या है, जात कौन सी है, कौन सी भाषा में बोलते हो, कहां रहते हो, ये सवाल नहीं पूछे जाते। एकदम एक साथ सब लोग गिरे हुए व्यक्ति को उठा देते। ये हिंदुस्तान का इतिहास है, ये Hyderabad का इतिहास है। यहां पे सब धर्म के लोग एक साथ भाईचारे के साथ रहते हैं। ये आपकी सच्चाई है। दो तीन शिकायतें हैं। मैंने सोचा था कि देश में सबसे ज्यादा पोल्यूशन दिल्ली में है, पता लगा कि Hyderabad नंबर एक, एक नंबर पे है। और जब से यहां TRS की सरकार है तो यहां पे अब देखिए सड़कों पे चले हैं, मगर सड़कें कम हैं, गड्ढे ज्यादा हैं। तो आपका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है जो होना चाहिए वो नहीं है। खड़गे जी ने कहा कि पार्लियामेंट में जब भी बीजेपी कोई बिल लाती है, उन्होंने तीन किसान, काले किसान वाले कानूनों की बात की, मगर जब भी लोकसभा में, राज्यसभा में बिल आता है, TRS बीजेपी का एकदम समर्थन कर देती है। और अगर विपक्ष कोई मुद्दा उठा रहा है ध्यान बांटने के लिए, एकदम TRS के लोग कोई और मुद्दा उठाना शुरू कर देते हैं। भाइयों और बहनों, बीजेपी और TRS एक साथ काम करते हैं। गलतफहमी में मत आइए। ये चुनाव से पहले ड्रामा करते हैं आपके चीफ मिनिस्टर, मगर डायरेक्ट लाइन है नरेंद्र मोदी जी के साथ। इधर फोन उठाते हैं, वहां मोदी जी फोन उठाते हैं, एक सेकंड नहीं लगता। और फिर मोदी जी आपके चीफ मिनिस्टर को ऑर्डर देते हैं, आज ये करना है, कल वो करना है। मैं अब महीनों से चल रहा हूं तेलंगाना में, कितने सात आठ दिन हो गए, सात दिन हो गए, किसानों से मिल रहा हूं, मजदूरों से बात बात हो रही है, युवाओं से बात हो रही है। सात आठ घंटे चलते हैं, छह बजे शुरू करते हैं और जैसे अभी आपने देखा सात बज जाते हैं। पूरा दिन हम तेलंगाना के लोगों की आवाज सुनते हैं। हम कुछ कहते नहीं, भाषण नहीं देते। Congress के सब नेता एक साथ जनता की आवाज सुनते हैं, दिन भर सुनते हैं। और छह सात घंटे बाद हम पंद्रह बीस मिनट अपनी बात रखते हैं। किसानों से बात करो, सीधा किसान, तेलंगाना का किसान आपको कहता है, हमें कहता है कि किसान कितना भी काम कर ले, खेत में से उसको प्रॉफिट नहीं मिल सकता। यह सच्चाई है।
24 घंटा काम कर ले, उसके खेत से उसको प्रॉफिट नहीं मिल सकता। तेलंगाना की सरकार और बीजेपी की सरकार किसानों की कोई मदद नहीं करती, एमएसपी नहीं दिलवाती, कर्जा माफ नहीं करती, उल्टा तीन कानून, काले कानून लाई और जो किसानों का है उसको किसानों से छीनने की कोशिश करी।